Hello, welcome to Hasan Law Study. आज की इस वीडियो में हम चर्चा करने जा रहे हैं सम्पत्ति अंतरण अधिनियम अठारह के अंतर्गत धारा तिरपन के बारे में, यानी कपटपूर्ण अंतरण के सिद्धांत के बारे में। देखिए, सम्पत्ति अंतरण अधिनियम अंतरण अधिनियम अठारह सौ बयासी, धारा तिरपन में कपटपूर्ण अंतरण के सिद्धांत के बारे में। अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हैं तो मेरा चैनल नीचे रेड बटन दबाकर अभी सब्सक्राइब कर लें, बिल्कुल निःशुल्क है। मेरे इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और कमेंट भी किया करें। तो आइए वीडियो में चर्चा करने से पहले मैं बता दूं कि किन टॉपिकों पर चर्चा करेंगे। पहला टॉपिक है, पहला टॉपिक कपटपूर्ण अंतरण का तात्पर्य। कपटपूर्ण अंतरण का तात्पर्य, तात्पर्य क्या है इसके बारे में चर्चा करेंगे। दूसरा टॉपिक है धारा तिरपन के खंड के बारे में, कितने खंड हैं, धारा तिरपन के खंड पर चर्चा करेंगे। तीसरा टॉपिक है कि धारा तिरपन का प्रभाव क्या होगा, धारा तिरपन का क्या प्रभाव है, उस प्रभाव के बारे में चर्चा करेंगे। चौथा टॉपिक है ऋणदाता का अर्थ बताएंगे, क्योंकि इस परिभाषा में अभी ऋणदाता के बारे में बात आएगी, तो ऋणदाता का क्या अर्थ है, क्या तात्पर्य है, क्या मतलब है, इसके बारे में अभी चर्चा करेंगे, बताएंगे। अच्छा, कई ऋणदाताओं में से किसी एक ऋणदाता को वरीयता देना, इस पर भी चर्चा करेंगे। वे कई ऋणदाताओं में से, कई ऋणदाताओं में से किसी एक ऋणदाता को, एक ऋणदाता को वरीयता देना, इस पर भी चर्चा करेंगे। अगला टॉपिक देखिए नंबर छः। नंबर छः पर सिद्धांत के आवश्यक तत्व कौन से होंगे, ठीक है, सिद्धांत के आवश्यक तत्व। और सातवां है, सातवां टॉपिक है कि धारा तिरपन के लागू ना होना, धारा तिरपन कब लागू नहीं होगी, धारा तिरपन का लागू ना होना, तिरपन का लागू ना होना। और आठवां है कि वे परिस्थितियाँ जिनमें अंतरण सद्भावपूर्वक नहीं होता है, वे परिस्थितियाँ वे परिस्थितियाँ जिनमें जिनमें अंतरण सद्भावपूर्वक सद्भावपूर्ण नहीं होता है। इन टॉपिकों पर चर्चा करेंगे आज की इस वीडियो पर। अब देखिए पहला टॉपिक, अब देखिए पहला टॉपिक है कि कपटपूर्ण अंतरण का तात्पर्य क्या है, इसे समझिए। कपटपूर्ण अंतरण का तात्पर्य यह है कि किसी अचल संपत्ति का ऐसा अंतरण जो अंतरणकर्ता ऋणदाताओं को विफल अथवा विलंबित करने का करने की इच्छा से किया जाए। इस प्रकार किसी भी ऋणदाता के विकल्प पर शून्यकरणीय हो सकेगा, शून्यकरणीय हो जाएगा। केवल उन क्रेताओं के अलावा, केवल उन क्रेताओं के अलावा जिन्होंने प्रतिफल के लिए बिना सूचना के व सद्भावपूर्वक लिया हो, उन्हें छोड़कर कपटपूर्ण अंतरण कपटपूर्वक अंतरण माना जाएगा। अब इसे खंड देखिए, धारा तिरपन के खंड। तो धारा तिरपन के दो खंड हैं। तो पहला धारा तिरपन का खंड पहला कि अंतरणकर्ता के लेनदारों के हित को संरक्षित करता है, इसके लागू होने के लिए दो शर्तें अपेक्षित हैं। दो शर्तें अपेक्षित हैं। पहली है अचल संपत्ति का अंतरण होना चाहिए, अचल संपत्ति का अंतरण होना चाहिए। और दूसरी है ऐसा अंतरण लेनदारों के हित को विफल या विलंबित करने के आशय से होना चाहिए। ये दो खंडों में दो शर्तें इसमें हैं। अब धारा तिरपन का प्रभाव क्या होगा, देखिए प्रभाव में क्या है कि जो धारा तिरपन है उसकी समस्त शर्तों के पूर्ण हो जाने पर या पूर्ण होने पर अंतरण अंतरणकर्ता के लेनदारों के विकल्प पर शून्यकरणीय माना जाता है, इसका प्रभाव शून्यकरणीय होगा। अब इसे बात ऋणदाता की आई थी अभी कि ऋणदाता के, ठीक, अब ऋणदाता का क्या मतलब है? यहाँ जो शब्द है ऋणदाता, उसका जो प्रयोग है वो बहुत बड़े क्षेत्र में है, एक विस्तृत अर्थ में किया गया है। यह केवल महाजन, ये जो रुपया देने वाला होता है उसमें वो ही शामिल नहीं है सिर्फ इसमें, बल्कि इसमें अन्य व्यक्ति भी शामिल हैं। बहुत विस्तृत क्षेत्र है जिनमें किसी व्यक्ति से धन का दावा करने का अधिकार है, वो भी इसमें शामिल है। इसमें मुस्लिम पत्नी जिसके मेहर का भुगतान ना किया गया हो वो भी शामिल है इसमें, इसलिए इसका बहुत विस्तृत अर्थ है।
अब पांचवा टॉपिक है कई ऋणदाताओं में से, कई ऋणदाताओं में से किसी एक ऋणदाता को वरीयता देना, तो उसका क्या परिणाम। एक केस है कि मुसहर साहू का, मुसहर साहू का केस है बनाम लाला हकीम शाह का। इस केस में क्या कहा गया था कि इस केस में जो प्रिवी काउंसिल थी उसने कहा कि किसी एक ऋणदाता को वरीयता देना कपटपूर्ण अंतरण नहीं, कपटपूर्ण अंतरण में नहीं आता है। इनमें से वे भी ऋणदाता शामिल हो, हो जाते हैं या शामिल हैं जो सम्पत्ति अंतरण के बाद ऋणदाता बने हैं। अब देखिए अगला टॉपिक, अब इसके आवश्यक तत्व देखिए, इसके आवश्यक तत्व ध्यान से सुनिए, ठीक। पहला तत्व है कि वैध अंतरण, इसका अंतरण वैध होना चाहिए। ये सिद्धांत उन्हीं मामलों पर या उन्हीं मामलों में अंतरिति को संरक्षण प्रदान करेगा, सहायता करेगा, जब उसे किया गया अंतरण वैध और परिवर्तनीय है। यदि अंतरण शुरू से ही शून्य है तो अंतरण की ना तो आवश्यकता ही है और ना सिद्धांत ही लागू होगा, तो सिद्धांत लागू नहीं होगा। तो पहली शर्त है कि वैध अंतरण होना चाहिए। पहला आवश्यक तत्व है आवश्यक तत्व, ठीक। तो पहला तत्व क्या है कि अंतरण वैध होना चाहिए। अंतरण वैध होगा तभी ये सिद्धांत लागू होगा। तो और दूसरी शर्त है कि अचल संपत्ति का होना, अचल संपत्ति का होना। अगर, अगर अचल संपत्ति होगी तभी ये सिद्धांत लागू होगा। इस सिद्धांत का प्रयोग अचल संपत्ति के मामले में ही होगा, अचल संपत्ति पर ये लागू नहीं होगा। तीसरा है कपटपूर्ण अंतरण होना आवश्यक है। अंतरण भी कपटपूर्ण होना चाहिए, ठीक। तो कपटपूर्ण अंतरण होना चाहिए, ठीक। अब चौथी शर्त ये है, चौथा तत्व ये है कि महाजनों, महाजन परिभाषा बताई थी मैंने, महाजनों के हित के विफल या निलंबन का उद्देश्य, जो महाजन है जिसने पैसा दिया है उसके हित का, महाजन के, के हित को विफल करने का उद्देश्य, ठीक, कि हम उसे विफल कर देंगे, विफल करने का उद्देश्य होना चाहिए। और देखिए अगला टॉपिक, अगला टॉपिक है कि कपटपूर्ण चयन किसी एक महाजन के हित का विफलन यानी विफल करना या निलंबन धारा के द्वारा प्रभावित नहीं होगा। मैं अभी कहा अगर कई ऋणदाता है उसमें से अगर वरीयता दी जाती है तो वहाँ पर ये सिद्धांत लागू नहीं होगा। ऋणी अंतरण का कोई फ़ायदा स्वयं के लिए ना रखे। ठीक। सातवां है कपटपूर्ण अंतरण हो जो होगा वो शून्यकरणीय होगा। और आठवां है कि ऐसा वाद प्रतिनिधिवाद होना चाहिए। ये इतने आवश्यक तत्व हैं। अब देखिए सातवां, तिरपन का लागू लागू ना होना, धारा तिरपन ए का लागू ना होना, दो कंडीशनों में ये लागू नहीं होगी। पहली कि अगर ईमानदार और सद्भावपूर्ण और प्रतिफल सहित अगर अंतरण का मामला है तो ये सिद्धांत वहाँ लागू, तिरपन ए लागू नहीं होगी। जहाँ अंतरणकर्ता दिवालिया हो जाता है वहाँ भी ये सिद्धांत लागू नहीं होगा। अब वे परिस्थितियाँ देखिए नंबर आठ पर, जो जिसमें अंतरण सद्भाव पूर्वक नहीं है, तो उसमें पहली बात है कि ऋणी अपनी समस्त संपत्ति का विक्रय कर देता है, वह उसके तथा उसके परिवार के लिए कुछ नहीं छोड़ता, तो ये सद्भावपूर्वक नहीं है। दूसरा है कि प्रतिफल बहुत ही अपर्याप्त है। इसका मतलब ये है अगर कोई भी वस्तु जो पाँच लाख की है और उसने उसे पचास हज़ार में बेच दिया, यानी कि प्रतिफल इतना है कि पर्या-, पर्याप्त नहीं है, अपर्याप्त है, बहुत ही अपर्याप्त है। कोई भी चीज़ पाँच लाख की है पचास हज़ार में बेच रहे हैं, कितना अपर्याप्त है, बहुत ज़्यादा है। अंतरण बहुत जल्दी बस चुपके से कर दिया गया है, तो ये सद्भावपूर्वक नहीं होंगी ये चीज़। अंतरणकर्ता ने अपनी संपत्ति जोखिम उद्यम के में लगा दी है ताकि ऋणदाताओं के ऋण ना चुकाया जाए, ये भी कार्य सद्भाव पूर्वक नहीं है। कि इस वीडियो में मैंने चर्चा की सम्पत्ति अंतरण अधिनियम में जो कपटपूर्ण अंतरण था उस सिद्धांत के बारे में, धारा तिरपन के बारे में। अब मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय। जुड़े रहिए Hasan Law Study के साथ।